आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि the rotational kinetic energy is rotational kinetic energy कितना होगा वो हमें बताना है। ठीक है, यहाँ पे हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, A B C and D option करके। देखो, मैं सबसे पहले तो बताना चाहता हूँ कि कोई भी अगर मोशन रोलिंग मोशन कर रहा है उसमें दो मोशन हो रहा है। ठीक है, मान लेते हैं कि ये एक स्फेयर हमारे पास, ये जो है आगे भी जा रहा है, आगे की तरफ जा रहा है और ये रोल भी कर रहा है। ठीक है, रोटेशनल भी अपनी एक्सिस पे भी रोटेट कर रहा है, तो यानी कि ये रोल कर रहा है। ठीक है, अगर ये सिर्फ यहाँ पे अगर हम फ्रिक्शन ना दे, mu is equal to zero दे दे, ठीक है, तो ये क्या होगा, यहाँ पे स्लिप होगा। ठीक है, म्यू इक्वल टू जीरो देंगे तो यहाँ पे क्या होगा, स्लिप होगा। स्लिप के कारण क्या होगा, सिर्फ ट्रांसलेशनल मोशन होगा। ठीक है, लेकिन वही यहाँ पे म्यू अगर हम जीरो नहीं रखें तो ये क्या होगा कि यहाँ पे एक फ्रिक्शन पीछे लगाएगा, जिसके कारण क्या होगा कि देखो यहाँ पे टॉर्क आ गया, टॉर्क आया तो ये क्या होगा कि ये स्फेयर को ये पूरा गोल गोल घुमा देगा, यानी कि इस डायरेक्शन में जो है यहाँ पे घुमा देगा। क्लियर बात है। जैसे ही ये घुमाया तो क्या होगा, इसके, इसके पास rotational motion भी आ गया, यानी कि इस एक्सिस पे भी, इस एक्सिस पे अगर हम देखें यहाँ पे ये एक्सिस, इस एक्सिस पे भी रोटेट कर रहा है ये। क्लियर बात है। और ये आगे भी जा रहा है, तो यानी कि ये अपने एक्सिस पे जो रोटेट कर रहा है इसको कौन सा मोशन बोलते हैं, उसको बोलते हैं rotational motion. ठीक है, rotational motion. और ये आगे की ओर भी जा रहा है तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ट्रांसलेशनल मोशन। ठीक है, ट्रांसलेशनल मोशन। कोई भी बॉडी अगर यहाँ पे रोल कर रहा है उसमें rotational motion और ट्रांसलेशनल मोशन दोनों होगा। जैसे कि यहाँ पे अगर हम देखें ट्रांसलेशनल मोशन है तो kinetic energy ट्रांसलेशनल मोशन में क्या होता था, ये हाफ एम वी स्क्वायर होता था। अगर वही rotational motion में चला जाए तो यहाँ पे kinetic energy हम क्या हो जाएगा हमारा, kinetic energy हाफ एम को क्या जिससे हम लोग कन्वर्ट करते हैं आई से एंड we को omega square, half I omega square, यानी कि सी नंबर डायरेक्ट हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा ज्यादा भी बताता हूँ। यहाँ पे अगर रोलिंग मोशन हो रहा है तो रोल हो रहा है तो उसके पास काइनेटिक अगर एनर्जी पूछे तो उसके पास ट्रांसलेशनल मोशन और रोटेशन मोशन दोनों है। मतलब कि kinetic energy rotational plus kinetic energy translation होगा उस केस में। यानी कि अगर रोलिंग मोशन का बात करें पूछा जाए तो kinetic energy रोलिंग मोशन के पास कितना होगा, half M V square plus half I into omega square होगा। ये बात समझ में आ रहा है। लेकिन हमें यहाँ पे क्या पूछा गया है कि kinetic energy rotational motion में कितना है, तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर जो कि सी नंबर ऑप्शन में गिवन है, तो सी इसका सही आंसर है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।